हमारे साथ कुछ और भी संगठन से पदाधिकारी जुड़ेंगे, हम सीधा बात करेंगे। भैया पहले परिचय बताइए, क्या नाम लिखते हैं?
मैं संतोष कुमार साहू, छत्तीसगढ़ राज्य समर्थन मूल्य धान खरीदी कंप्यूटर ऑपरेटर कल्याण संघ से। हमारी सरकार से मांग है कि वर्तमान में हमको जो काम करते हुए आज पंद्रह साल का कार्यकाल पूरा हो गया है, हमको समर्थन मूल्य धान खरीदी के अंतर्गत डाटा एंट्री ऑपरेटर का हम काम करते हैं और नौ माह का वेतन शासन देती है, तीन माह के लिए हमको वेतन नहीं दिया जाता। काम हमारा समिति स्तर में बारह माह का रहता है। तो हमारी मुख्य मांग वही है कि सरकार, हमारी ये छोटी सी मांग है कि नौ माह जो वेतन देती है उसको बारह माह का वेतन दे।
ईश्वरी शर्मा औपचारिकता शिक्षक संघ के रूप में हूँ मैं। तो ये सन उन्नीस सौ पचहत्तर से चल रहा था, जिसमें 2000 में इनको बंद कर दिया गया है और उनके जो कर्मचारी हैं उनको ईपीडीपी में रखने की बात चल रही थी, परंतु आज तक के जो हमारे जो कर्मचारी हैं वह दर दर भटक रहे हैं और हम ऐसे बच्चों को पढ़ाया करते थे जिनका भविष्य हमने मुख्य धारा में, शिक्षा के मुख्य धारा में जोड़ा है और मुख्य धारा में जोड़ने के बाद आज जो बच्चे पढ़ाए हैं वह बड़े बड़े विभागों में कार्यरत हैं और जो जो भविष्य बनाने वाले शिक्षक हैं उनके भविष्य जो है आज अंधकारमय है, दर दर भटक रहे हैं, आर्थिक स्थितियाँ जो है उनकी बहुत ख़राब हो चुकी है। तो हम शासन से या मुख्यमंत्री महोदय से यह निवेदन करना चाहूँगा कि वे आने वाले जो बजट है वे हमारे लिए प्रावधान रखें और हमारे जो परिवार है, हमारे जो बच्चे हैं वे सुखी जीवन जी सके।
नाम
मैं युगल किशोर साहू, छत्तीसगढ़ आईटीआई सुरक्षा कर्मी संघ का मैं प्रदेश अध्यक्ष हूँ।
क्या कहेंगे, मीडिया के माध्यम से सरकार से बजट आने वाला, उससे पहले क्या अपील है?
अब सरकार से हम यही आशा भी विश्वास लेके बैठे हैं कि कुछ मार्च में जो आने वाला जो बजट है उसमें कुछ सौगात देंगे, है ना। और हम लोग जो पूरे छत्तीसगढ़ के आईटीआई में 540 सुरक्षाकर्मी तैनात है, 540 से 550 है जो ठेका के माध्यम से काम करते हैं। तो सरकार से यही मांग है कि शासकीय कार्यालय में जो ठेका चल रहा है वो ठेका प्रथा बंद किया जावे, विभाग में समायोजन करके एक नियत तिथि के अंदर में नियमितीकरण किया जावे, यही मांग है हम लोगों का।
हमारे साथ सिंचाई विभाग से भी कुछ ऑपरेटर हैं, यहाँ पे जुड़ेंगे, सीधा हम बात करेंगे। बहनी का नाम लिखता हूँ, पहले परिचय बताओ।
Divya Singh, data entry operator.
का, का कहना चाहो आप मन मीडिया के माध्यम से सरकार से
मैं आप लोगों के माध्यम से सरकार से सिर्फ ये निवेदन करना चाहती हूँ कि अगर हमारा नियमितीकरण संभव नहीं है तो स्थायीकरण कर किया जाए।
आप मन के विभाग में कितना जो डाटा एंट्री ऑपरेटर मैंने कितना है संख्या होगा?
हम श्रम आयुक्त दर के श्रमिक हैं, हमारी कुल संख्या तैंतीस हज़ार है।
मेरा नाम तोरणलाल साहू है। मैं महाविद्या महाविद्यालयीन अतिथि व्याख्याता हूँ। और हमारी समस्या ये है कि सबसे प्रमुख जो समस्या है कि हमें अंशकालीन से पूर्णकालीन किया जाए। छः महीना हमें जॉब मिलता है, छः महीने के बाद हमें निकाल दिया जाता है। और जैसे अभी फरवरी चल रहा है, फरवरी में बहुत सारे महाविद्यालय में ये कह दिया गया है प्रिंसिपलों के माध्यम से कि आपको 28 फरवरी को सेवा समाप्ति कर दिया जाएगा। तो इस अवस्था में ये हर साल की स्थिति है कि इस अवस्था में हम क्या करेंगे। और बहुत सारे विभाग बहुत सारे जो कॉलेज है यही दुर्दशा है। उसके बाद हम छः महीना घर में बैठे रहेंगे तो घर वालों की ताना सुनो, और यदि शादी ब्याह हो गया है तो बीवी की ताना सुनो। तो बाकी जो चीज़ें हैं वो यही है, एक मुश्त वेतनमान मिलनी चाहिए। इसके बाद जो दूसरी हमारी सबसे बड़ी मांग है और जॉब सिक्योरिटी, जितने भी रेगुलर कर्म रेगुलर जो प्रोफेसर हैं उनकी नियुक्ति होती है और हमें हटा दिया जाता है। तो बहुत सारे हमारे साथी हैं जो नियमित भर्ती के कारण हटे हुए हैं, उनको वापस लिया जाए और इसके साथ ही साथ हमें जॉब सिक्योरिटी दिया जाए। जितने भी अन्य प्रोफेसर साथियों की भर्ती होती है उनके बाद हमारी जो नियुक्ति, उनके बाद जो हमें छटनी कर दिया गया, उन सभी साथियों का पुनर्नियुक्ति किया जाए और हमें जॉब सिक्योरिटी दिया जाए। पूर्ण रूप से हमारी मांगे यही है कि हमें जॉब सिक्योरिटी दिया जाए।
मितानिन संघ से हैं हम लोग, राज्य मितानिन संघ। मेरा नाम है श्रीमती अनुसुईया वैद और मैं कोंडागांव जिला से हूँ और मेरा मांग एक ही है नियमितीकरण के लिए।
तो दीदी कोंडागांव से कितना जन आए हैं आज आवश्यक बैठक जो चला थी?
कोंडागांव से हम तीन लोग आए हैं। जी हाँ।
मीडिया के माध्यम से क्या कहना चाहो भूपेश काका से, अगर आप मन कुछ कहना चाहो?
भूपेश काका से हमला यही आग्रह है कि हमन मन ला वहाँ नियमितीकरण कर दे और नहीं तो फिर कलेक्टर दर में ही दे हमला।
तुलसीराम रात्रे है, मैं मितानिन प्रदेश प्रदेश
क्या कहना चाहोगे मीडिया के माध्यम से? आप मन
के माध्यम से आप सरकार जो आपने घोषणा पत्र के आधार पर मितानिन कार्यक्रम को जो आपने सौगात दिया है, वादा किया है, उसके तहत हम जो भी नया बजट सत्र आने वाला है उसमें हम सभी का मितानिन कार्यक्रम का जो है उनको सभी स्वास्थ्य विभाग में संविलियन कलेक्टर तक जो शासकीय घोषित घोषित करें।
आप मन के कोंडागांव की अगर बात करते हैं तो कितना मितानिन?
कोंडागांव प्रॉपर हम बात करेंगे तो एक ही पैंतीस सौ वहाँ के।
हमारे साथ कुछ और भी पदाधिकारी, मैंने ओकर संग सीधा बात करूं। भैया पहले परिचय बताओ और कौन से संघ से आप मन जुड़े ओकर बारे में थोड़ा विस्तार से।
मेरा नाम गोविंद वर्मा है और मैं छत्तीसगढ़ स्वास्थ्य जीवनदीप कर्मचारी संघ का प्रदेश कार्यकारी को प्रदेश अध्यक्ष हूँ। और हमारा पूरे छत्तीसगढ़ में चार हज़ार छः सौ छियालीस कर्मचारी हैं जो कोरोना जैसे काल विषम परिस्थितियों में भी माने काम किए हैं लगातार बेचारे, लेकिन उनको दो से ढाई हज़ार, तीन हज़ार रुपये मानदेय के रूप में दिया जाता है। तो मैं सरकार से निवेदन करत हूँ कि सरकार कम से कम को कलेक्टर दर भुगतान करे और जिनको कलेक्टर दर भुगतान में कर रही है तो कलेक्टर दर भुगतान करते हुए नियमितीकरण की कार्रवाई की है। और सरकार ने अपने घोषणा पत्र में भी वादा किया था कि हमारी सरकार बनेगी तो हम जरूर इनको नियमितीकरण करेंगे, कलेक्टर दर भुगतान करेंगे। तो मैं वैसे सरकार से, माननीय काका से अ, निवेदन करत हूँ कि निश्चित रूप से आवे वाले सत्र में हमका छी- अ, नियमितीकरण करी। और सबसे बड़ी बात यह है कि मैं माननीय काका से अ, निवेदन करत हूँ कि जॉब सिक्योरिटी अगर वो नियमितीकरण नहीं कर सके तो कम से कम जॉब सिक्योरिटी बासठ वर्ष जॉब सिक्योरिटी फिक्स कर दे कि कम से कम बासठ वर्ष तक हमारे कर्मचारी रहेंगे। जो छटनी की जाती है ऐसा न किया जाए और उनको कलेक्टर दर भुगतान किया जाए।
मोर नाम है बे सोमनाथ तारक, प्रदेश अध्यक्ष, छत्तीसगढ़ ग्राम पंचायत भृत्य कल्याण संघ, रायपुर।
क्या कहना चाहोगे अगर मीडिया के माध्यम से अपन बात रखना चाहो तो ओकर बारे में?
हम मीडिया के आपके माध्यम से हम सरकार को अपील करते हैं कि हमारे जो मांग है कलेक्टर दर दुहू केहरी से हमरा कलेक्टर दर जितना भी हमारे ग्राम पंचायत भृत्य कार्य करते हैं और संपूर्ण छत्तीसगढ़ में हमारी जो संख्या है ग्यारह हज़ार छः सौ चौंसठ ग्राम पंचायत है और सभी ग्राम पंचायत में भृत्य कार्यरत है। हम सरकार से ये आपके माध्यम से अपील करते हैं कि हमारे जो मांग है कलेक्टर दर, स्थायीकरण, स्थायी कर्मी, जो भी स्थिति बनता है हमको तत्काल स्थायीकरण किया जाए।
मीडिया के माध्यम से अपन अपन बात रखे, कितना साल हो गया आप मन ला ये विभाग में काम करत?
हमला बीस पच्चीस साल हो गए काम करत करत, जब से उन्नीस सौ चौरानवे में ग्राम पंचायत विभाग का गठन हुआ, निर्माण हुआ, तब से हम लोग वहाँ अपने भृत्य के रूप में सेवाएं दे रहे हैं।
मैं लक्ष्मी नारायण साहू, ग्राम पंचायत भृत्य कल्याण संघ जिला धमतरी का अध्यक्ष हूँ। मैं उन्नीस सौ चौरानवे से ग्राम पंचायत नवागांव में भृत्य का काम कर रहा हूँ और मेरे को उस समय चालीस रुपया मासिक दिया जाता था और आज तक मैं ग्राम पंचायत में काम कर रहा हूँ और मेरा मानदेय है दो हज़ार रुपया। अलग-अलग पंचायत में अलग-अलग मानदेय है और मैं शासन को मीडिया के माध्यम से अवगत कराना चाहता हूँ कि हमार जो संघ के मांग है, जो मानदेय है कलेक्टर दर पे दिया जाए एवं स्थायीकरण किया जाए।
मेरा नाम राम प्रसाद मंडावी है। मैं स्थानीय अतिथि शिक्षक बस्तर संभाग का उपाध्यक्ष हूँ। मैं काका से मांग यही करना चाहता हूँ कि हमारे जो बस्तर संभाग में सात जिला हैं, उसमें स्थानीय अतिथि शिक्षक जो अलग-अलग नामों से जाना जाता है, जैसे ट्यूटर शिक्षक, इस, अतिथि शिक्षक है और शिक्षण सेवक, शिक्षा दूत, इनको जो स्थानीय लेवल के हैं, जो लोकल हैं, जो मिडिल प्राथमिक हाई स्कूल में पढ़ा रहे हैं, जो इनका जो जानकारी अभी तक डीपाई को नहीं गया है, जबकि राज्य अतिथि शिक्षक विद्या मितानों को गया है, तो उनके साथ हमको भी, उनके साथ साथ हमारा भी जानकारी दिया जाए और हमको निश्चित जॉब सुरक्षा प्रदान दिया, दिया जाए।
लगातार अभी शासन प्रशासन से विभागों से जानकारी मांगी जा रही थी, तो क्या कारण है कि जानकारी विभाग नहीं दे रहा है?
समझ नहीं आ रहा है हमको, ये तो हमको दिक्कत हो रहा है कि कलेक्टर और डीओ के पास जाने के बाद बोलते हैं कि आप स्थानीय स्तर पर जो स्थानीय स्तर पर जो व्यवस्था के तौर पर रखा गया था। और बस व्यवस्था किस बात की, जब हम ऑलरेडी शिक्षा विभाग में सरकारी स्कूल में पढ़ा रहे हैं, हाई स्कूल में पढ़ा रहे हैं, प्राथमिक सभी में पढ़ा रहे हैं, विद्या मितान पे वहीं पढ़ा रहे हैं, तो हमारे जानकारी क्यों नहीं जा रहा है, जबकि हम लोग दस साल से पिछले दस सालों से काम करते आए हैं। अभी हाँ, दो दंतेवाड़ा हमारे दोस्त लोग हैं, वो 2013 से तेरह चौदह से काम करते आ रहे हैं।
दस वर्ष हो गए काम।
अभी बाकी कोंडागांव में 2017 से काम करते आए हैं। इतना साल सेवा देने के बाद भी जब राज्य अतिथि शिक्षकों का दिया जा रहा है, उसी क्षेत्र में काम कर रहे हैं, हाई स्कूल में काम कर रहे हैं, हम भी कर रहे हैं, वही से स्कूल में काम कर रहे हैं, कोई प्राइवेट में नहीं कर रहे हैं, लेकिन हम हमारे साथ जो अन, अन, अनहोनी मतलब अनदेखी किया जा रहा है, ये हमारे साथ गलत हो रहा है। कि हमको यही मांग है सरकार से, आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहता हूँ कि जो अंशकालीन है, अंश आठ दस महीने के लिए हमको रखा जाता है, उसके बाद फिर बेरोजगार हो जाते हैं, फिर अगले सत्र के लिए फिर से आवेदन निवेदन करना पड़ता है कलेक्टर डीओ को, फिर से नियुक्ति होती है। बहुत लोग पुराने साथी बाहर हो जाते हैं, नई नियुक्ति हो जाती है, ऐसे चलता है हर साल। बहुत सारे हम लगभग बस्तर समय लगभग छः सौ बाहर हो चुके हैं। अभी वर्तमान में लगभग दो हज़ार के आसपास कार्यरत हैं, अलग अलग नामों से ज़्यादा जाता है। हम हम लोग के यही कहना है कि छटनी बंद हो और एक अंशकालीन से पूर्णकालीन करके एक जॉब संरक्षण
तो रीज़न क्या देते हैं जब आप लोग छटनी करते जाते हैं, इतनी संख्या छटनी हो चुकी है बता रहे हैं, तो रीज़न क्या देता है विभाग जब छटनी करता है?
जो छटनी करता है कि स्थानीय स्तर पर कई बार स्थानीय का नाम लेकर अब ग्राम पंचायत को कभी कब कभी कभार अधिकार देता है, जबकि शिक्षा विभाग के माध्यम से होना चाहिए, डीओ के माध्यम से हो, बीओ के माध्यम से होना चाहिए। अब सरपंच क्या करेगा, सरपंच एक शिक्षक को नियुक्त कैसे कर सकता है?
मैं शांतिलाल कमेटी अतिथि शिक्षक संघ कांकेर से हूँ। सर
क्या कहेंगे भैया, बजट आने वाला है, बजट से लेकर आप लोगों को क्या उम्मीद है?
सर सबसे पहले मैं समस्या बताना चाहूँगा। हमारे यहाँ जो अतिथि शिक्षक का नियुक्ति किया जाता है हर साल नए रूप के नए नए मतलब नियुक्ति के तहत लिया जाता है। इसमें जैसे हमारे पुराना साथी बहुत सारे लोगों का छटनी छटनी किया जाता है। तो मैं शासन से निवेदन करना चाहूँगा कि हम लोग का जब सेवा पहले से लिया गया है तो ये निरंतर रहना चाहिए। बारह महीने तक हमें सेवा सेवा मिलते रहना चाहिए और हमें बारह महीना निर्धारित करते हुए जॉब सुरक्षा प्रदान करें।
जैसे कि आप लोग देख रहे हैं अतिथि शिक्षक हमारे साथ जुड़े थे, उनका यही कहना है कि हमें जॉब सिक्योरिटी मिलनी चाहिए। और भी पदाधिकारियों से हम बात करेंगे, तो आप लोग जुड़े रहिए न्यूज़ 72 में।